नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, गाय को एक विशेष प्रकार का फल खिलाने से आपके जीवन की सभी निराशा, दुख एक क्षण में ही समाप्त हो जाते हैं और घर में माता लक्ष्मी का स्थायी निवास हो जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार गाय समस्त जगत की माता अनुसार है और गाय में समस्त तैतीस तैतीस कोटि देवी देवताओं का निवास होता है। इसीलिए गाय की सेवा करने मात्र से ही तैतीस कोटि देवी देवताओं के साथ ही समस्त संसार की सेवा के बराबर का फल आपको प्राप्त होता है। अगर कोई जीव मात्र गाय की सेवा करता है तो उसके सभी जन्मों जन्मांतर के पाप नष्ट हो जाते हैं। साथ ही साथ अक्षय पुण्य की भी प्राप्ति होती है। गाय की प्रतिदिन सेवा करने वाला मनुष्य मृत्यु के पश्चात वैकुंठ लोक में जाकर भगवान विष्णु के साथ निवास करता है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार व हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार गाय हिंदुओं का सबसे पवित्र जीव है। सबसे पुराना धर्म सनातन धर्म इस संसार में प्रत्येक जीव जंतु की सेवा का भाव सिखाता है, लेकिन गाय को एक विशिष्ट स्थान प्राप्त है, क्योंकि खुद भगवान श्री कृष्ण को गाय से अति प्रेम था। इसीलिए गाय की सेवा करना साक्षात भगवान विष्णु की सेवा करने के बराबर माना जाता है। इसीलिए गाय की सेवा करने वाला व्यक्ति सीधे तौर पर वैकुंठ धाम जाता है मृत्यु के पश्चात। विष्णु पुराण में यह भी वर्णन मिलता है कि गाय साक्षात कामधेनु का रूप है। कामधेनु को सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाली देवी माना जाता है। इसीलिए कामधेनु के निवास के चलते गाय की सेवा करने से हर प्रकार की मनोकामना भी शीघ्र पूर्ण हो जाती है। इसीलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि गौ माता को ऐसा कौन सा विशेष फल है जो कि आपको विशेष रूप से खिलाना चाहिए, जो कि कामधेनु माँ को अति प्रिय है और आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने में आपके लिए जो सहायक सिद्ध होगा। दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि आप इस एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली लिखना ना भूलें। दोस्तों, पुराणों की माने तो गाय को प्रतिदिन केला खिला करके उनके मस्तक को स्पर्श करके अपनी मनोकामना कह देने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति तो होती है, साथ ही आपकी सभी मनोकामनाएं भी शीघ्र पूर्ण हो जाती हैं। पुराणों के अनुसार केला भगवान विष्णु का अति प्रिय फल है, इसीलिए केला गाय को खिलाने से मनुष्य के जीवन से दुख, दरिद्र व कलेश दूर हो जाते हैं। दोस्तों, अगर गाय स्वयं आपके दरवाजे पर चलकर आए तो उसे केला अवश्य खिलाएं, इससे आपकी मनोकामना और भी शीघ्र पूर्ण होगी, आपकी समस्त परेशानियां समाप्त हो जाएंगी और धन की वृद्धि होगी। दोस्तों, अगर आपके द्वार पर गौ माता आती है तो आप उसे मारकर कभी ना भगाएं, अपितु उसकी पूजा करें और उन्हें कुछ ना कुछ खाने के लिए अवश्य दें। अगर आप प्रतिदिन गौ माता को केला नहीं खिला सकते हैं तो प्रतिदिन रोटी तो अवश्य ही खिलाएं।
ऐसा करने से माता कामधेनु की कृपा मनुष्य को बहुत ही शीघ्र प्राप्त होने लगती है और मनुष्य को कभी भी अपने जीवन में आर्थिक व मानसिक रूप से परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि गाय माता को ये एक फल खिला देने से आपकी गरीबी, आपके जन्मों जन्मांतर की गरीबी कोसों दूर चली जाती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाज़त, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें। जय गौ माता, जय बजरंगबली।